हेलो बच्चों, तो नेक्स्ट है numericals on Ohm's Law. देखो तो question है इसके अंदर first, a wire of resistance four ohm is stretch to double its length, calculate its new resistance. एक वायर है हमारे पास जिसकी लेंथ कुछ हम मान लेते हैं, ठीक है, वो हमें माननी पड़ेगी, यहाँ गिवन नहीं है। तो क्या किया है, उसको स्ट्रेच करके उसकी लेंथ को डबल कर दिया गया है। तो जो उसका ओरिजिनल रेजिस्टेंस था फोर ओम, ठीक है, तो अब कितना हो गया स्ट्रेच करने के बाद, अब कितना हो गया है, न्यू रेजिस्टेंस हमें फाइंड आउट करना है। ओके, तो यहाँ पे देखो कैसे ये Numerical करोगे। हम क्या मान लेंगे, suppose A is the area, ठीक है, ये मान लो कि before stretching A one area था, ठीक है, A one is the area before stretching, okay, and A two is the area after stretching, ठीक है। सिमिलरली जो एल वन और एल टू है, these are lengths, length before stretching and L two is length after stretching. Okay, समझ आ गई ये चीज़। अब देखो यहाँ पे अगर वायर को स्ट्रेच करके लेंथ तो चेंज हो गई है, लेकिन वॉल्यूम क्या रहेगा, वॉल्यूम तो सेम ही रहेगा, ठीक है। किसी वायर को हम इंक्रीज़ कर दी, उसकी लेंथ मान लो वन मीटर थी, उसको हमने खींच के टू मीटर कर दिया, लेकिन वॉल्यूम तो उतना ही रहा ना उसका, क्लियर। तो वॉल्यूम मीन्स वॉल्यूम कैसे फाइंड आउट करते हैं, एरिया को लेंथ से मल्टीप्लाई करके। तो एरिया पहले था ए वन और लेंथ थी एल वन, ठीक है, बिफोर स्ट्रेचिंग, तो आफ्टर कितना हो जाएगा, A two into L two, यही हो जाएगा, क्लियर। तो it means area A one length L one, ठीक है। आफ्टर स्ट्रेचिंग एरिया वो हमें पता नहीं है कितना हो जाएगा, तो इसको तो रखो A two, but L two कितनी हो जाएगी, ट्वाइस द ओरिजिनल लेंथ, यानी कि ट्वाइस ऑफ एल वन हो जाएगी। डबल बोल रहा है, डबल हो जाएगी पहले वाली लेंथ की, it means two L one हो जाएगी, क्लियर। अब देखो यहाँ से A one upon A two कितना आएगा, two L one by L one, L one से एल वन कैंसिल, कितना आ गया, टू के इक्वल आ गया। ए वन ए टू की वैल्यू आ गई हमारे पास, ठीक है। Now we have to find out resistance, तो रेजिस्टेंस का फॉर्मूला लिखो, पहले लिखो बिफोर स्ट्रेचिंग रेजिस्टेंस कितना था, आर वन कितना हो जाएगा, rho L one divide by A one, यही होगा, ठीक है। resistivity तो फिक्स है ना, सेम ही मटेरियल का वायर रहेगा खींचने के बाद भी, ओके। तो और आर टू कितना हो जाएगा, R two will be rho L two divide by A two, यही होगा, क्लियर।
Now divide R two by R one, ठीक है। वैसे तो R one by R two करोगे तो भी सेम ही रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। कोई सा भी हम डिवाइड कर सकते हैं, चाहे R two by R one या R one by R two. Now divide R two by R one कर लेते हैं, ठीक है। Divide R two by R one, we get R two by R one is equal to, R two की वैल्यू है rho L two by A two and R one की वैल्यू है rho L one by A one, put कर दी, ठीक है। अब रो से रो कैंसिल हो गया, R one R two by R one क्या आ गया हमारे पास, L two by A two, और ए वन कहाँ जाएगा, ऊपर चला जाएगा, एल वन यहाँ है। क्लियर। इसको क्या लिख सकते हो, A one by A two into L two by L one लिख सकते हो, ठीक है। अब देखो यहाँ से हमने, यहाँ से ये रिलेशन हमने लिखा है A one L one equal to A two L two, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या पता चल रहा है, अगर हम फाइंड आउट करें A one by A two तो किसके इक्वल आएगा, L two by L one के। ओके, अब इसका यूज़ हम यहाँ पे करने वाले हैं। A one by A two किसके इक्वल है, L two by L one के, ठीक है। It means L two by L one की जगह हम पुट कर सकते हैं A one by A two, ठीक है। अगर ये भी A one by A two है तो A one by A two का क्या हो जाएगा, स्केयर हो गया, यहाँ पे स्केयर हो जाएगा, ठीक है। अगर ये दोनों चीज़ें सेम है तो स्केयर हो जाएगा। और A one by A two की वैल्यू क्या है बताओ, टू है, ठीक है। तो टू का स्केयर इट मीन्स फोर, यानी कि R two will be equal to four times R one. जो नया रेजिस्टेंस है वो पहले वाले रेजिस्टेंस का फोर टाइम्स हो जाएगा। पहले वाला रेजिस्टेंस कितना था, यहाँ पे कितना गिवन है, फोर ओम का, फोर ओम रेजिस्टेंस था पहले, तो अब कितना हो जाएगा, फोर इंटू फोर यानी कि सिक्सटीन ओम। जो नया रेजिस्टेंस है वो कितना हो गया, सिक्सटीन ओम का। बात आई समझ में, बहुत ही important numerical है ये, कॉम्पिटिटिव टेस्ट में भी आता है और वैसे भी जो बोर्ड एग्ज़ाम होंगे उनमें भी आ जाता है। क्लियर, तो ध्यान से इसको करना है। ओके।